सो हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। सो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है स्लीव्स पर। तो स्लीव्स की कटिंग आपको बताएँगे कैसे आपको कटिंग करना है और कैसे आपको स्टिचिंग करना है, सारा कुछ मिल जाएगा एक ही वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और चैनल में नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, पेपर को हम पहले डबल फोल्ड में फोल्ड करेंगे, इस तरीके से फोल्ड किए हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको एक और बार फोल्ड करेंगे। ठीक है, अब देखिए इसको हम नाप लेंगे। आपका बाजू का जितना साइज़ होता है उतना आपको पहले नाप लेना है। तो यहाँ पर हम देखिए ले रहे हैं पाँच इंच, ठीक है, और यहाँ पर हम डेढ़ इंच लेंगे एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। ये हो गया। अब हमें स्लीव्स का देखिएगा, स्लीव्स का जो चौड़ाई होता है ऊपर साइड में, उसका चौड़ाई आपको कितना लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम चौड़ाई लेंगे, अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पे बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। तो यहाँ पर चार इंच ले रहे हैं चौड़ाई, हो गया। अब यहाँ पर हम चार इंच लिए हैं, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ से हमें दो इंच लेना है नीचे तरफ, ठीक है, दो इंच हो गया। अब आपको क्या करना है, यहाँ से इसको हम पहले मिलाएंगे इसे, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक मेरा जो है सीधा आएगा। क्लियर है? यहाँ से हमारा सीधा है और यहाँ से जो है, यहाँ से हमें स्लीव्स का शेप देते हुए नीचे तरफ जाना है। तो हम स्लीव्स का शेप कैसे देंगे, यहाँ से हमें गोलाई करते हुए ले आना है नीचे तक, इस तरीके से। देखिए एकदम इजी है, कोई टेंशन नहीं है। इस तरीके से गोलाई का करते हुए, गोलाई का शेप देते हुए इस तरीके से ले आना है, ठीक है, क्लियर है। इस तरीके से हमें स्लीव्स का जो है पहले लाइन ड्रॉ करना है, उसके बाद हमें इसका कटिंग करना है। अब इसे हमें कट कर देना है। तो जैसा हम लाइन ड्रॉ किए हैं वैसे ही हमें कटिंग करना है। देखिए ये हो गया स्लीव्स का कटिंग। देखिए बहुत ही अच्छे से गोलाई का शेप आया है। यहाँ पे आप जिस तरीके से गोल का शेप दीजिएगा वैसे ही आपका जो है स्लीव्स अच्छे से बैठेगा, ठीक है। अब देखिए हम चार इंच लिए थे, तो यहाँ पर हमारा डेढ़ इंच अंदर तरफ फोल्ड हो जाएगा। देखिए इस तरीके से हमें डेढ़ इंच फोल्ड करके स्टिचिंग करना है।
देखिए, ये हो गया स्लीव्स। अब हमें क्या करना है, देखिए राइट साइड में जो है आपका जिस तरफ़ राइट साइड होगा आगे तरफ़, तो उसमें आपको क्या करना है, यहाँ से हमें आधा इंच से थोड़ा ऊपर लेना है और यहाँ का जितना चौड़ाई है उतना ही रखना है और फिर हमें इस तरीके से गोलाई का शेप देते हुए इस तरीके से मिलाना है। ध्यान रहेगा ये वाला गोलाई उतना ही रहेगा, हमारा जो ये वाला है हल्का कट होगा। देखिए इस तरीके से कटिंग करने से हमारा जो स्लीव्स का शेप है अच्छे से आएगा और अच्छे से बैठेगा, इसमें कोई टेंशन नहीं होगा। देखिए इस तरीके से स्लीव्स का जो है पूरा फिटिंग्स आएगा। सो फ्रेंड्स I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा और आशा करते हैं कि हम आप लोगों को एकदम परफेक्ट नाप लेके बताए हैं, आप लोगों को समझा पाए हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल में तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।